हेलो इंडिया, वल्कम टू इंडियन AI प्रोडक्शन, कम्प्यूटर विजन, यूजिंग डीप लर्निंग, बिगिनर टू प्रोफेशनल, हैंड्स अन पैटन कूर्स इन हिंदी के टेंसरफ्लो टूटूरियल 2.0 में, आज हम स्टड़ी करने वाल है, टेंसरफ्लो मैथ मॉडूल के बारे में, और इस मॉडूल में हम देखने वाल है, टेंसरफ्लो sqrt function के बारे में part number 8.5, तो basically हम क्या करेंगे, हम हमारे पास list, tuple और tensor के different different types होंगे, different different variables होंगे, तो उनका क्या हम square root निकाल सकते हैं, तो इसे के बारे में आज की studio में हम बात करेंगे, तो चलो इस tutorial को आगे बढ़ाते हैं, दोस्तो यह tutorial स्टार्ड करने से पहले, आपको मै request करना चाओंगा, description box में आपके link मिलेंगी, वहाँ पर आपको tensorflow tutorial की playlist आपको मिल जाएंगी, उसके उपर आप click करूंगे, तो tensorflow के सारे के सारे आपको tutorial मिल जाएंगे, तो basically अभी हमारे पास multiple tutorials है, जैसे कि addition, multiplication, subtraction, division, तो धे सारे function के बारे में हमने बात किया है, तो आज की इस वोड़े में हम बात करेंगे, how to calculate square root of tensors in a tensorflow, आपने फिछले tutorial देखे होंगे, तो आज का tutorial समझने में आपको आसाने होंगे, तो चलो है, सबसे बहले हम जानते, tfsqrt का मतलब क्या होता है, तो tfsqrt का मतलब होता है, square root, तो जैसे कि आपको square root calculate करना है, तो उस वक्त qrt function का इस्तमाल कर सकते हो, तो यहाँ पर यह क्या करता है, यह element wise square root निकालेंगा, element wise square root निकालेंगा, numpy, array का, tensorflow का, और इतना यह नहीं यह निकालेंगा, list, tuple, scalar, tensorflow में है, variable, placeholders, parse, matrix, तो different different data type का, यह square root निकालेंगा, अब यहाँ पर आपको बताना चाहूँगा, कि data type क्य इस तरीके के आप data type दोंगे, तब यह square root काम करेंगा, मान लो आप data पास करेंगा, लेकिन वो data integer type का है, तो यह square root function आपको error देंगा, यहाँ पर आपको कुछ, इसका syntax बताना चाहूँगा, tensorflow.math function में आपको just क्या करना है, आपको sqrt लिखना है, math में लिखने की ज़़ुर आपको error मेलेगा, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना पड़ेंगा, यह return क्या करेंगा, यह return करेंगा, tensorflow.tensor, और same size आपको यह return करेंगा, जिस size का आपने tensor दिया है, बस वह ही type का आपको यह return करेंगा, with square root के साथ, right, तो चल्या, सबसे पहले, तो इस काम को आपको अंजा यह value float है, यह value float है, integer नहीं है, आप integer दोंगे, तो square root function आपको error देंगा, तो अभी यह आपर में 10 के जगा पर दोड़ा 9 लेता हूँ, ताकि आपको आसानी होगी समझने के लिए, तो एको मेनी call कर लिया 9, अब इसका हमें square root निकलना है, तो obviously हम इसका square root क्या निकलेंगा, 9 क square root क्या होता है, क्या होता है, 3, you are right, तो यहाँ पर आपको output क्या मिलेगा, 3 नहीं मिलेगा, बिल्कुल नहीं, आपको tensor के format में आपको output मिलेगा, जैसे कि यहाँ पर बता दिया है, यह tensor है, shape तो कुछ मिलेगा नहीं, क्योंकि हमने scalar value दी है, data type float 32 bit लेता है, by default आप 64 bit दे सकत हो, उसके बाद हमें numpy में क्या मिले है, हमें value मिले 3, right, तो इस तरह किसे हमें यह output देंगा, बट यहाँ पर element wise नहीं हुआ, यह तो हमने single item दिया था, इसके जिसे आपको element wise operation यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगा, next अब यहाँ पर हम बात करते हैं, हमने एक list दे दिया, आपको यह list square root निकालके दे देंगी, 4 का square root 2 होता है, 9 का square root क्या होतना होता है, 9 का square root 3 होता है, और 16 का square root कितना होता है, 16 का square root 4 होता है, obviously, आपने मैं तो पढ़ायोंगा, बच्पन में, right, तो यहाँ पर आप देखने तो इसका data type भी floor 32 by 24 ले ले लेता है, आपको उसको change कर सकते हो, कैसा करना है, आगे बताता हूं, right, next हम बात करते हैं, आपको square root निकालना है, तो क्या double का square root निकाल सकते हैं, बिल्कुल same format है, कुछ दिक्कत नहीं है, आपको इसका भी square root मिल जाएंगा, next हम बात करते है, क्या हम numpy array का square root निकाल सकते हैं, बिल्कुल हम निकाल सकते और आप यहाँ पर आपको ध्यान रखना है नंपाय अरे बाय डिपॉल्ट आप इंटेजर वैलू दोंगे तो वो डेटाटाइब उसका इंटेजर रखेंगा लेकिन आपको यहाँ पर सेट करना पढ़ेंगा डेटाइब इकोल्स टू एनपी डॉट फ्लोट और आपको यहाँ अपर आप देख सकते हो लेकिन इंटेजर मत देना नहें तो आपको यह error त्रोओ करेंगा तो यहा पर आप देखना चाहते हो कि हमारे पास जो भी नंपाय रहे है वह उसका जो डिफ्रंट है 2-dimension, 3-dimension, 4-dimension तो जैसे कि आप और हमारे पास जो data है वो 4-dimension में है तो क्या इसका भी हम square root निकाल सकते हैं element-wise, बेलकुल हम इसका भी square root निकाल सकते हैं सबसे बेल आप इसका data type देख लो 64-bit है और इसका square root निकालेंगे आप तो आपको value मिलेंगे इसी type में जिस type का आपका array है उसी type में आपको data मिलेंगा बस उसका बस हर एक element का हमें square root मिलीगा राइट? next हम बात करते है square root of tensor जैसे कि आपके बास specific tensor नहीं है तो आप tensor करना चाहिए create करना जाएते हो from list, from scalar value, from tuple so just you have to enter tensorflow means tf.convert-to-tensor then you have to pass any value like scalar value, list value, or tuple value and most important thing is that you have to assign data type so here I have mentioned float data type so by default it consider as float 32 bit okay so whenever you will pass this function so this function will return one tensor and after that the tensor pass to the sqrt function and this function will return square root of given tensor value after executing this cell you will get a tensor or here you can see the output of your tensor numpy equals to 2 right so in this way you can calculate square root of any tensor here I am going to pass a list value and after that it will convert into the tensor and then sqrt function will return one tensor with square root value of each and every element okay so now we are going to understand how to calculate sqrt of constant tensorflow tensor so here आपको बतना चाहूँगा कि आप tensorflow का जो constant tensor है उससे आप square root निकलना चाहते हो तो एकदम simple है same syntax है just यहाँ पर मैं आपको different different format बता रहा हूँ जो methodology है वो एकदम same है आपको क्या करना एक tensor पास करना है वो हरे करने each and every element का square root निकालके दे दे देंगा तो यहाँ पर आप tensorflow का constant पास करते हो तो यहाँ पर आपको इस तरह का output मिल जाएंगा आपको obviously tensor ही मिलने माला है next आप variable को पास करते हो तब भी आपको क्या मिलेंगा same output मिलेंगा element wise so I hope you learn in this video how to calculate square root of list, tuple, scalar value, tensorflow variable, tensorflow constant and in this way similarly you can calculate the square root of tensorflow placeholder and tensorflow sparse matrix if you want to copy this code so you have to go through description box in description box you will get the link of our website so go through that website and you will get all the code which I have explained in this video so I hope you understood this video very well if you have any question then you can ask me through comment box right if you want to learn another function of tensorflow so just mention in comment box I will create a dedicated video for that function so you will get more idea about that function how to use it and how to implement in real world so dosto this video को में जही पे एंड करना चाहूँगा मिलेंगी हम next video में तब तक के लिए सिखते सिखाते कुछ इंपलेमेंट करते रहो धन्यवाल किसेल एंप किसेल पे बुछ थे